नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं करिश्मा सिंह। सिपाही भर्ती के मामले में एक फर्जी युवक को गिरफ्तार किया गया है। आपको बता दें कि फर्जी युवक दूसरे के बदले जिले में योगदान देने पहुंचा था, जिसके बाद पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया है। युवक की पहचान राजेश शर्मा के रूप में की गई है। पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर बांका सदर थाना भेज दिया है।
सिपाही भर्ती के मामले में जिला में योगदान देने पहुंचे एक फर्जी सिपाही की पहचान की गई है, जिसके बाद उक्त फर्जी सिपाही को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। इस मामले में एस पी अरविंद कुमार गुप्ता ने बताया कि फर्जी सिपाही की पहचान राहुल शर्मा, पिता बिमल शर्मा, ग्राम कमराचक, थाना संग्रामपुर, जिला मुंगेर के रूप में हुई है, जो सिपाही भर्ती के लिए फिजिकल टेस्ट में शामिल हुआ नहीं हुआ था। वह अपने गांव के ही एक व्यक्ति के बदले यहां योगदान देने पहुंचा हुआ था, जिसमें भौतिक सत्यापन के दौरान उनका फोटो एवं पहचान चिन्ह का मिलान किया गया तो वह फर्जी पाया गया, जिसके बाद उक्त व्यक्ति के ऊपर बांका सदर थाने में प्राथमिकता दर्ज कराई गई। वहीं पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। सिपाही भर्ती परीक्षा के बाद जिले में बासठ नए सिपाही ने बांका जिले में अपना योगदान दिया है, जिसमें साठ पुरुष और बाईस महिला शामिल है। इन सिपाहियों का योगदान के बाद एस पी कार्यालय में शुक्रवार को एस पी की अध्यक्षता में सभी सिपाहियों की शारीरिक जांच और भौतिक सत्यापन किया गया। इस दौरान उनतालीस पुरुष और इक्कीस महिला सिपाहियों का भौतिक सत्यापन के दौरान उनका वजन, हाइट एवं सीना आदि का नाप लिया गया। एवं सभी फोटो पहचान के बाद उनके कागजातों की जांच कराई गई। एस पी ने बताया कि जिले में साठ नए सिपाहियों ने अपना योगदान दिया है। इस क्रम में गठित जांच टीम द्वारा सभी सिपाहियों का भौतिक सत्यापन किया गया। इस दौरान एक फर्जी युवक की भी पहचान की गई है, जो किसी के बदले गांव के ही किसी युवक के बदले जिले में योगदान देने पहुंचा हुआ था, जिसे पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। इसके पूर्व सभी का कोरोना टेस्ट भी कराया गया था। आगे सभी का मेडिकल जांच किया जाना है। इसके लिए सदर अस्पताल में सी एस के गठित चिकित्सक टीम द्वारा सभी मेडिकल टेस्ट भी कराए जाएंगे। भौतिक सत्यापन की टीम के डी एस पी मुख्यालय, पुलिस लाइन के मेजर और सार्जेंट आदि मौजूद थे।
आपको बता दें कि सिपाही भर्ती के मामले में एक फर्जी युवक को गिरफ्तार किया गया है। वह अपने गांव के ही किसी लड़के के बदले जिला में योगदान देने पहुंचा था, जिसके बाद पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने गिरफ्तार कर उसे बांका के सदर थाना में भेज दिया है। आपको बता दें कि पहचान पत्र मिलान के दौरान युवक फर्जी पाया गया, जिसके बाद पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर जेल भेज दिया।
ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे Live Bihar. धन्यवाद। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो जल्द ही सब्सक्राइब कर ले और Facebook पर लाइक करना ना भूलें।
Live Bihar यूट्यूब पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।